नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे प्रोग्राम Zindgi Bane Asan में। दोस्तों, हमारी पूरी सीरीज चल रही है लाइफ पर्पस के ऊपर। हम आज तक मानते आए कि कई सारी चीज़ें हैं जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं वो हमें खुशी देती है, चाहे वो हमारा प्रोफेशन हो, चाहे वो हमारा बिजनेस हो या फिर हमारे रिलेशनशिप्स हो। लेकिन अब जो ये सीरीज़ है, इस सीरीज़ में हम जान रहे हैं कि इन सब के ऊपर भी एक ऐसी चीज़ है जो है आपका पर्पस। हम जान रहे हैं prem masand bhai ji के साथ में कि किस तरह से अपनी लाइफ के पर्पस को जाने और उसे पूरा करें। आइए उनसे बातें करते हैं। ओम शांति भाई जी, welcome to our show.
अच्छा।
Doctor साहब, आ, आपने पिछले एपिसोड में कहा था, जो मुझे बहुत कमाल की बात लगी, कि अगर हमें अपनी लाइफ में पर्पस को जानना है तो सबसे पहले अपने अवगुणों को ना देखते हुए अपने गुणों पर फोकस करना है।
करेक्ट, करेक्ट।
क्योंकि, अ, जो मैंने बहुत सुना है कि परफेक्शनिस्ट जो लोग होते हैं वो हर वक्त अपने अंदर में बुराइयां ढूंढ रहे होते हैं कि ये ठीक करना है, ये ठीक करना है, ये ठीक करना है।
हम्म।
लेकिन आपने जो ये खूबसूरत बात कही, इससे मैं इस एपिसोड की शुरुआत करना चाहती हूँ कि हमें अपने अवगुणों को नहीं देखना है, हमें अपने गुणों को देखना है। डॉक्टर साहब, अब मैं जानना चाहती हूँ कि, अ, आपने पिछले एपिसोड में एक एग्जाम्पल लिया था जिसमें आपने बताया था कि किस तरह से हमें अपने गुणों की तरफ देखना कितना ज़्यादा ज़रूरी है। क्या आप फिर से उस, अ, एग्जाम्पल को लेना चाहते हैं, क्योंकि उससे कई सारे सवाल जुड़े हुए हैं।
मैंने जैसे बताया था कि स्टीव जॉब जो सीईओ था एप्पल कंपनी का,
जी,
उसने अपनी कंपनी को टॉप पर ले गया था और उससे जब पूछा गया कि क्या कैरेक्टर थे आपके, तो एक जो उसने बोला कि जो भी मैं करता था प्यार से करता था और हर दिन को एक नया दिन लेकर उस दिन मुझे क्या कंट्रीब्यूट करना है तो वो मैं करता था और नेगेटिव एरिया को मैं नो करता था, लर्न टू से नो जो उसका था।
जी,
यानी नेगेटिव एरिया वो हैं जो हमारी एनर्जी को ड्रेन कर रहे हैं और वहाँ हमारा कोई रोल नहीं है, पर्पस नहीं है, पर हम वहाँ जाकर अपनी एनर्जी का ड्रेन करा रहे हैं।
ट्रू, राइट,
तो पहले तो वो नेगेटिव एरियाज को बंद करना पड़ेगा, क्योंकि ये केवल मेंटल लेवल पे नहीं है, कंपनी लेवल पर भी होता है, कॉर्पोरेट लेवल पर भी होता है।
अच्छा,
हम्म, उसने ही क्या किया, जो कंपनी के भी नेगेटिव एरियाज थे, चाहे हम जीई भी लें, वो कंपनी भी टॉप पर गई, उनका भी पहला उस समय वो डाउन हो रही थी, तो उनके भी सीईओ ने क्या किया था कि जो उनके नेगेटिव एरिया थे उनको बंद किया और फोकस किया कि जो, जो प्रोडक्टिविटी अच्छा दे रहे हैं, और फिर धीरे-धीरे उन्होंने एक्सपांड किया।
हम्म, ओके,
तो ऐसे ही हमारे अंदर भी, हमारे सॉफ्टवेयर में भी जो परमात्मा ने दिया है, वो सॉफ्टवेयर में मेमोरी डाटा भी है, हमारे थॉट्स भी हैं, हमारे इमोशन भी हैं और हमारा एटीट्यूड भी है।
राइट।
ये चारों चीज़ें हमारे सॉफ्टवेयर का काम करती है। अब अगर इस सॉफ्टवेयर में हम केवल उसको इनलार्ज करते रहेंगे नेगेटिव एरिया को, तो जो हमारा मेन एरिया है लाइफ का वो रुक जाएगा, क्योंकि हमारी 90% से ज़्यादा एनर्जी उसमें ही जा रही है, अनवांटेड एरिया में।
हम्म। वाओ। राइट।
तो पहले तो हम उनको बंद कर दें, जैसे आपने भी पहले बोला कि कोई कैसे भी सोचे मेरे बारे में, मुझे उससे फ़र्क नहीं पड़ता।
राइट।
पर्पस का अर्थ है कि मेरे अंदर जो एरिया गया हुआ है, दिया गया है मेरे को, उसको देखना है।
जी।
बाकी we all are perfectly imperfect, पर इम्परफेक्शन हर एक में है, होते हैं और वो नॉर्मल है।
right.
डर, क्राइंग सब होता है, ये नॉर्मल है, होता है, पर हमें उनको कंट्रोल करके आगे बढ़ना पड़ता है।
वाओ।
हर ह्यूमन बीइंग के अंदर अपने अपने डर हैं, अनसर्टेनिटी के, जॉब की, वाइफ, हस्बैंड, घर के, बच्चे के, हर एक के अपने अपने डर रहते हैं, नोन अननोन फियर सब रहता है।
जी।
जो हम सभी ने देखा कोविड पीरियड में भी एक चला काफ़ी लंबा पीरियड, और सब में तरह तरह के जो फियर आए, तो पोस्ट कोविड पीरियड में भी हम देख रहे हैं वो इफ़ेक्ट आते जा रहे हैं।
या। जी।
डिप्रेशन लेवल बढ़ गया लोगों का, लोनलीनेस जो वो फील कर रहे थे अंदर, चाहे घर में बैठे हैं पर अंदर ही अंदर जो फील कर रहे थे, तो तरह तरह के हम सभी ने प्रॉब्लम देख रहे हैं और देख देखेंगे।
या। बिल्कुल।
अब इसीलिए अब क्या करना है कि मेरा अंदर का जो एरिया है, जो मेरे को परमात्मा ने कहा कि you are unique, you are different, you are special, you can not be replaceable, ये अगर मैं एक्टिवेट करता हूँ तो जो बाहर के एरिया, नेगेटिव एरिया हैं, वो हमारा देखना बंद हो जाएगा।
या।
और जिसको डिटैच ऑब्जर्वर कहा गया है, हिंदी में कहते हैं साक्षी, यानी साक्षी होकर मैं अपने मैच को देखूं, खुद को, दूसरों को नहीं, मैं अपने खुद को देख रहा हूँ ऑब्जर्वर बनकर कि मेरे में क्या-क्या क्वालिटीज़ हैं और उनको मैं एक्सपांड कर रहा हूँ।
ब्यूटीफुल। जी। राइट।
और जैसे ही एक्सपांड करूँगा तो मेरा जो नेगेटिव एरिया है 5%, 10%, 20%, वो उसका रोल कम हो जाएगा।
वाओ।
जो मैंने कहा कि 3 लाख से ज़्यादा प्रोग्राम हम डाउनलोड कर देते हैं तो वो चलते रहते हैं, पर अब मैं कॉन्शियसली अवेयर हो गया।
कि मेरे को ये नेगेटिव प्रोग्राम्स का यूज़ नहीं करना है, तो मैं कॉन्शियसली अपने को ऑर्डर कर रहा हूँ, प्रोग्रामिंग कर रहा हूँ, रीप्रोग्रामिंग कर रहा हूँ कि मेरे को ये करना है और वो प्रोग्राम मेरा डोमिनेंट होता जाएगा।
ट्रू। ब्यूटीफुल।
हम्म।
डॉक्टर साहब, यहीं पर एक और सवाल आया मेरे मन में, जैसे हम बात करते हैं अ, स्टीव जॉब्स की, जो अभी आपने एग्जाम्पल लिया था, तो उसमें मैंने एक चीज़ नोटिस की कि वर्क और पर्पस, उन दोनों को उसने कंबाइन कर दिया है।
हाँ। हम्म।
मुझे समझ में नहीं आया कि ये कैसे किया उन्होंने, क्योंकि I think अगर वो मैं समझ जाऊँ तो मेरे लिए और दर्शकों के लिए बहुत ईजी होगा अपने पर्पस को ढूंढना।
हम्म।
क्योंकि जब हम काम कर रहे होते हैं, किसी भी तरह का काम जो भी हमको भगवान ने दिया है, हम वो काम कर रहे होते हैं, तो उसके साथ में कई बार प्रेशर आता है, कई बार थकावट आती है, कई बार बोरियत आती है कि बोर हो गए अभी, कई बार एंजाइटी आता है, बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन अगर उसको मैं पर्पस से जोड़ दूँ तो मैं अथक बन जाती हूँ। वो कैसे किया उसने?
इसका बेस्ट एग्जाम्पल है जो मैंने मेंशन भी किया कई जगह, प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस, एक बांग्लादेश का प्रोफेसर है इकोनॉमिक्स का, यूनिवर्सिटी में रोज जा रहा है, पढ़ाता है इकोनॉमिक्स।
जी।
एक बार वो बाहर आ रहा था यूनिवर्सिटी से, तो उसने देखा काफ़ी लेडीज़ वहाँ फिश, जो कि पॉपुलर डिश है, वो बेच रही थी।
जी।
तो उनसे पूछा आप दिन भर कितना कमा लेते हो, कितना बचा लेते हो? तो उन लेडीज़ ने कहा hardly hundred rupees, two hundred rupees हम बचा लेते हैं। बोला कहाँ पैसा चला जाता है? बोला जो हम ये नेट खरीदते हैं फिश को कैच करने के लिए, हम लोग ये लोन पर लाते हैं और वो पे करने में हमारा पैसा चला जाता है। फिर प्रोफेसर ने अपने स्टूडेंट्स को आसपास के गांव में सर्वे करने भेजा और सर्वे के बाद उन्होंने एक माइक्रो क्रेडिट सिस्टम बनाया जो काफ़ी पॉपुलर हुआ, माइक्रो बैंक ने।
Okay.
उसमें क्या किया इन्होंने, छोटे लोन देना इनको शुरू कर दिए, सौ रुपये के, एक हज़ार रुपये के, दो हज़ार के, जो पॉसिबल नहीं होते बड़े बैंक में।
राइट।
तो ये माइक्रो क्रेडिट सिस्टम प्रोफेसर ने बनाया जो कई कंट्रीज ने फिर बाद में अडॉप्ट किया और इसके कारण 2006 में प्रोफेसर को और बैंक को, ग्रामीण माइक्रो क्रेडिट बैंक को नोबेल प्राइज़ मिला।
वाह!
अब क्यों मिला? क्योंकि उसने अपने अंदर के talent को, स्किल्स को कॉन्शियसली अप्लाई किया। है वो प्रोफेसर, उसका काम है पढ़ाना, पर उसने जो देखा ऑब्जर्वर बनकर, डिटैच ऑब्जर्वर बनकर, उसको लेकर उसने अप्लाई किया अपने talent को, इकोनॉमिक्स को, और उसके कारण वो फेमस हो गया।
राइट। वाह!
तो हमारे अंदर वो प्रोफेशनली जो कुछ है उसके साथ वो भी है।
ओके।
जो मैंने कहा मैं डॉक्टर हूँ, वो मेरा एक प्रोफेशन है, पर डॉक्टर के साथ साथ मेरा सेकंड पार्ट जो है, मेरा पर्पस, वो भी छिपा हुआ है।
राइट।
दोनों को ब्लेंड करना पड़ता है। मैं अलग होकर, ज़रूरी नहीं कि हर एक कोई पॉसिबल है कि अलग करके वो कर सके पर्पस को, जो कर लेते हैं वो भी सक्सेसफुल हो जाते हैं, पर हम सभी को उसी में ब्लेंड करके, फ्यूज़न करके उसको बाहर निकालना पड़ता है और यूज़ करना पड़ता है।
राइट। ट्रू।
और परमात्मा यूनिवर्स अपॉर्चुनिटी आपको देता है, कहीं ना कहीं वो देगा। अगर आप पर्पस से अवेयर हो, वो साथ-साथ चल रहा है, तो वो कोई ना कोई इंसिडेंस ऐसा आएगा कि आप उसका यूज़ कर सकते हैं।
वाह! डॉक्टर साहब, जब हम बात करते हैं एक मोती की, वो मोती हमारे अंदर ही है, शायद वो हमारी स्पेशलिटी है, एक ऐसी स्पेशलिटी जो हमें जानने की ज़रूरत है हमारे प्रोफेशनल लाइफ में भी सक्सेसफुल होने के लिए, At the same time हमारे Spiritual जर्नी या फिर जो पर्पस जर्नी है उसके लिए भी।
करेक्ट, correct। हम्म।
तो स- क्या मैं ये बोलूँगी अगर तो सही है कि पहले मुझे अपनी स्पेशलिटी को ढूंढना है, फिर अपने पर्पस को ढूंढना है, या पर्पस जब आएगा तब हमारी स्पेशलिटी ऑटोमेटिकली बाहर आ जाएगी?
देखा जाए तो दोनों चीज़ें ब्लेंडेड है।
ओके।
पर्पस एक हमारे को खास मिशन दिया गया है, उस मिशन को पूरा करना है, और उसके लिए जैसे मैंने कहा कि स्पेशलिटी talent ऑलरेडी उसमें है, वो दिया गया है हमें, Resources भी दिए गए हैं कि जैसे उस बहन का भी बताया मुनीबा का, कि उसके अंदर वो सब था।
हम्म, जी। ओके, it's already okay.
अब जब उसने प्रॉब्लम आया उन सब का यूज़ किया और she become very famous, तो वो हम सभी में है और उसका हमें यूज़ जैसे जैसे वो क्लियर होता जाता है पर्पस, फिर हम उसको और करने लगते हैं।
राइट.
और धीरे धीरे अगर और अच्छा किया तो हम कभी-कभी अपने प्रोफेशन को छोड़कर वो करने लगते हैं। कई लोग ऐसे भी थे कि जिन्होंने अपना वो छोड़कर वो करने लगे, और मेजॉरिटी ब्लेंडिंग चलता रहता है और उसको यूज़ करते चलना है दोनों को।
जी। वाह! बिल्कुल।
और अगर आपको लगता है कि मेरा प्रोफेशन और मेरा पर्पस ज़्यादा हो रहा है, पर्पस डोमिनेंट हो रहा है और इसका अच्छी तरह मैं यूज़ कर सकता हूँ, रिसोर्सेस हैं, तो कई लोग अपना प्रोफेशन छोड़ के भी उस पर्पस की तरफ बढ़ चलते हैं, क्योंकि वो उनको पूरा वो दे रहा है, बॉडी का न्यूरोकेमिकल्स हैं, वो एक खुशी दे रहा है, अलग तरह की खुशी दे रहा है।
बिल्कुल।
उसमें वो उसको खुशी नहीं आ रही थी। जो मैंने कहा कि सर्वे में देखा 80% were unhappy and only few were happy, क्योंकि वो अपने पर्पस को भी यूज़ करते थे।
right। जी।
तो वो हमें देखना पड़ता है कि दोनों का यूज़ करते चलें।
जी।
और अगर हमें लगे कि ये हमारा डोमिनेंट फैक्टर है तो करें, खुले फुल करें।
बिल्कुल, बिल्कुल।
हम्म।
डॉक्टर साहब, प्रोफेशन की जब हम बात करें, चाहे वो बिजनेस है, चाहे जॉब है, या कोई भी तरह का प्रोफेशन जिसमें हम हैं, हमारा मेन पर्पस होता है, उसमें भी एक पर्पस होता है कि मुझे शायद अपनी लाइफ चलाने के लिए, पैसे कमाने के लिए, या फिर सक्सेसफुल होने के लिए, या फिर फेमस होने के लिए, या फिर वेल नोन होने के लिए, ये सब अलग-अलग पर्पस है जो हम फुलफिल करते हैं अपने प्रोफेशनल करियर के लिए।
हम्म हम्म हम्म
एट द सेम टाइम आप जो पर्पस की बात कर रहे हैं, जो आपको इंटरनली खुशी देता है, तो क्या मैं ये बोल सकती हूँ कि पैसे में खुशी नहीं है, पर्पस में खुशी है?
हम्म। नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, क्योंकि हमें दोनों करना है, अर्निंग भी करना है, अपना जॉब भी करना है।
राइट।
अगर जैसे मैं डॉक्टर हूँ, अब मैंने सोच लिया कि हर महीने मेरे पास जो भी पुअर पेशेंट आएंगे उनको फ्री मैं पूरा ट्रीटमेंट दूंगा, चाहे वो पाँच हैं दस पेशेंट हैं, उनको मैं फ्री दूंगा।
जी। हम्म। राइट।
तो वो मेरा पर्पस हो गया मेरे प्रोफेशन में ही। मैं अपनी ड्यूटी भी कर रहा हूँ, रिस्पॉन्सिबिलिटी भी कर रहा हूँ, पर जो मैं कमा रहा हूँ उसमें से कुछ पार्ट मैं इन लोगों की मदद के लिए करूँगा, या मैं किसी के एजुकेशन में मदद करूँगा। जो भी मेरे अंदर आ रहा है, जो talent है, उसका मैं कंट्रीब्यूशन करूँगा, मैं अवेयरनेस करूँगा, प्रिवेंटिव प्रोग्राम्स करूँगा। जो मेरा पार्ट नहीं है, मेरा पार्ट है ट्रीटमेंट का, पर मैं वो भी कर रहा हूँ कि सिविलाइजेशन एक अच्छा सिविलाइजेशन बने, हेल्दी बने, तो वो मेरा पर्पस हो जाएगा साथ साथ में।
राइट। राइट।
तो दोनों चल सकते हैं।
क्योंकि आप बिल्कुल, बिकॉज़ आप एक बहुत ही नोबल प्रोफेशन में हैं, यू आर अ डॉक्टर, और आप इतने लोगों की मदद करते हैं Healthy life जीने में और उन्हें हर प्रॉब्लम से बाहर निकालने में।
हम्म। हम्म।
लेकिन कुछ ऐसे प्रोफेशंस होते हैं, जैसे कि अगर मैं एग्जांपल दूं, एक छोटा सा एग्जांपल है, जैसे एक टीचर है।
हम्म।
अभी टीचर एक बच्चे के लिए बहुत कुछ करते हैं अपने स्टूडेंट्स के लिए, चाहे प्रिंसिपल है, टीचर तो फिर भी कनेक्टेड है, लेकिन जब प्रिंसिपल की बात करें तो she is heading the whole team.
हम्म। हम्म। हम्म।
उनको जो फुलफिलमेंट की फीलिंग होती है वो कैसे आए?
हम्म।
क्योंकि हर प्रोफेशन नोबल प्रोफेशन नहीं होता, तो ऐसे में वो कंट्रीब्यूशन की जो फीलिंग है वो हमारे पर्पस में कैसे लाए?
वेरी गुड क्वेश्चन। और मैंने अभी काफ़ी टाइम से वो एडवर्टाइजमेंट आ रहा है टीवी पर, वो प्रिंसिपल है लेडी, और वो बच्ची उनके यहाँ पढ़ती है।
जी। जी।
फादर बीमार हैं तो उसको ध्यान भी देना पड़ता है। फिर वो, वो शिफ्ट हो जाते हैं, फैमिली शिफ्ट हो जाती है मिड टर्म में ही। तो अब प्रिंसिपल सोचते ये बच्ची का तो कैरियर ही ख़त्म हो जाएगा, मिड टर्म में इसको कौन एडमिशन देगा।
हम्म। हम्म।
पर वो प्रिंसिपल खुद होकर उसके जो भी कांटेक्ट थे उस एरिया में, तो वहाँ उसका ही एक प्रिंसिपल था, उसने कहा मैं कर लेता हूँ सब कुछ, और उसकी मदद से वो बच्ची को वहाँ एडमिशन मिड टर्म में हो जाता है।
ओके।
तो ये उसका कंट्रीब्यूशन हो गया, उसने छोड़ा नहीं, उसने मेरे को वो एडवर्टाइजमेंट इतनी अच्छी लगती है कि देखो उसने उसको छोड़ा नहीं, बच्ची का कैरियर ख़त्म नहीं होने दिया और अपने कांटेक्ट के कारण, कम्युनिकेशन के कारण उसको वहाँ एडमिशन दिला दिया उस एरिया के स्कूल में, तो वो ज्वाइन हो गई वहाँ।
वाओ! वाह!
तो हर कोई कंट्रीब्यूट कर सकता है, जो मैंने कहा कि हर एक के पास चांस आता है, एक ना एक आता ही है, और एक अपन ने कर लिया तो फिर दूसरा आएगा, आएगा ही आएगा।
ब्यूटीफुल।
मैं अपने को भी देखता हूँ, आता ही रहता है, ऐसा कभी होता ही नहीं है कि नहीं आए, पर हम तैयार रहें, अवेलेबल रहें मेंटली, फिजिकली, तो वो आएगा ही आएगा।
वाह! वाह!
मेंटली हम ब्लॉक नहीं कर लें अपने को। जो मैंने कहा कि प्री ऑक्यूपाइड नेचर होने के कारण लोग अपने उस रिसोर्सेस का यूज़ नहीं कर पाते हैं, है उसके अंदर, पर वो इतना ऑक्यूपाइड है कि उसी में चल रहा है वो।
सो ट्रू। जी।
तो थोड़ा उससे बाहर आना पड़ता है, देखना पड़ता है, अपना इंट्रोवर्ट करना पड़ता है, तो फिर आएगा।
वाह!
हम्म,
ये ना एक छोटे से बच्चे का सवाल है, जब मैंने नोटिस किया, मेरी नीस की मैं बात कर रही हूँ, वो मुझे बोलती थी एक बार कि आपने जो मुझे ये पिग्गी बैंक दिया है, इसमें मैं हर दिन थोड़ा-थोड़ा पैसा डाल रही हूँ, जो मुझे मिलता है आस-पास से चुन-चुन करके, और वो एक दिन पूरा भर जाता है।
हम्म, हम्म, हम्म,
अब ये पिग्गी बैंक उसका है।
हम्म,
तो क्या ये मैं बोल सकती हूँ कि ये पर्पस जो है, ये आप हर दिन कुछ एक-एक कॉइन अगर उसमें डाल रहे हैं अपने कंट्रीब्यूशन का, तो आप बहुत कुछ लेके जा रहे हैं, क्योंकि कुछ लोग कहते हैं कि आप क्या लेके आए थे और क्या लेके जाएँगे।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो शायद ये प्रोफेशन ना जाए मेरे साथ, लेकिन मेरे जो पर्पस है वो मेरे साथ जाएगा।
हम्म।
Is it right?
Correct, correct. आप भी कंट्रीब्यूट कर रहे हैं ना, इनडायरेक्टली डायरेक्टली कंट्रीब्यूट कर रहे हैं।
बिल्कुल। ट्रू।
अब उसका वो यूज़ क्या करेगी वो उसके ऊपर रहता है। वो भी अगर बेनिफिट के लिए करती है उस पैसे का, तो वो इनडायरेक्ट आपको भी आ जाएगा उसका बेनिफिट। किसी को हेल्प करने के लिए करती है, किसी की तकलीफ को ठीक करने के लिए अपने फ्रेंड्स का ही करती है, तो वो भी यूज़ होगा,
अच्छा। पर उसका मुझे क्यों अ, फ-
क्योंकि आपने कंट्रीब्यूट किया ना।
ओके।
हम्म, कर्मा थ्योरी आती है ना, कर्मा से यही चालू होता है ना कि हम डायरेक्टली इनडायरेक्टली जो भी कर रहे हैं उसका रिजल्ट तो आता है ना, बेनिफिट तो आता ही है ना, शेयर तो आता ही है ना। जो हमेशा हम सब सीखते हैं यहाँ पर कि शुभ भावना शुभ कामना जब हम देते रहते हैं, वाइब्रेशन देते रहते हैं, तो उसका बेनिफिट हम सबको आता है, खुद को तो आएगा ही आएगा ना।
वाह!
जब हम दूसरे की ग्रोथ के लिए काम कर रहे हैं, पर्पस का अर्थ ही ये होता है कि मैं दूसरे की ग्रोथ के लिए, बेनिफिट के लिए, एम्पावरमेंट के लिए काम कर रहा हूँ, तो मेरा खुद का बेनिफिट, एम्पावरमेंट ऑटोमेटिक होगा, नेचुरल होगा।
बट ये पर डॉक्टर साहब ये अल्टीरियर मोटिव नहीं हो गया?
हम्म,
क्योंकि अगर मुझे अच्छी लाइफ जीनी है या फिर मुझे खुश रहना है या फिर मुझे दुआएं कमानी है, तो इसीलिए मुझे किसी का अच्छा करना है।
हम्म, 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 हम्म,
एक हुआ अनकंडीशनली आप किसी के लिए कुछ कर रहे हैं कि मुझे कुछ मिले या ना मिले मैं ये करूँगी, लेकिन एक होता है कि नहीं मुझे दुआएं कमानी है इसीलिए मुझे ये करना है, तो ये इसमें क्या डिफरेंस है?
हम्म। अनकंडीशनली या कंडीशनली हम जो भी करते हैं वो रिकॉर्डिंग होता जाता है यूनिवर्स में,
ओके।
चाहे अनकंडीशनली भी करें, पर कहीं ना कहीं वो हमें कहाँ ना कहाँ वो बेनिफिट देता ही है, जिसको कहते हैं दुआएं।
जी।
मेरे को दुआओं ने बचा लिया। बीमार था, इतनी तकलीफ थी, एक्सीडेंट होने वाला था, पर वो नहीं गया, तो दुआओं ने बचा लिया। तो वो कहीं ना कहीं दुआओं के रूप में डिपॉजिट होता है, फिजिकली नहीं पर नो अननोइंगली कहीं ना कहीं वो दुआओं के रूप में डिपॉजिट होता है और उस व्यक्ति को वो मदद करता है।
राइट। वाह!
करेक्ट।
डॉक्टर साहब अगर मेरी लाइफ ब्लैक एंड वाइट है, सब कुछ है, इट्स अ ब्यूटीफुल पिक्चर, लेकिन it is black and white, इसमें कोई कलर्स ही नहीं है। क्या मैं ये बोल सकती हूँ कि purpose is the colours of your life?
कर
क्योंकि ब्लैक एंड वाइट लाइफ तो हम सब जी रहे हैं, क्योंकि मोनोटोनस है, थोड़ी सी पेन से भरी है, काफ़ी कुछ है लाइफ में जो हम जी रहे होते हैं, लेकिन उसमें कलर्स का जो रोल होता है, जैसे ही वो पेंटिंग में आप कलर्स डाल देंगे तो वो कलरफुल हो जाती है।
हम्म, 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 hmm, Correct.
Is it right?
वही मुनीबा ने भी अपने उसमें कहा ना कि मैं हॉस्पिटल में थी, केवल वाइट वाइट वॉल देख रही थी और जो पहना था वही दिख रहा था। फिर मैंने कलर्स मंगाए, पेंटिंग करना शुरू किया।
Oh yes, the painter, yes yes yes,
हाँ, तो उससे क्या हुआ, मेरी लाइफ में भी परिवर्तन, एक ट्रीटमेंट आने लगा, थेरेपी हो गई वो मेरी।
राइट,
तो कलर्स डालने का अर्थ है यानी जो हम करना चाहते हैं कंट्रीब्यूट ग्रोथ के लिए, वो हमें एक बेनिफिट देता जाता है, हमें ठीक करता जाता है और आगे बढ़ाता है।
ब्यूटीफुल,
बेसिकली क्या है, हम दूसरे की ग्रोथ के लिए कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, डायरेक्टली इनडायरेक्टली। मेरे यहाँ जो काम कर रही है लेडी, उसका बच्चा है, जो मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, और वो पढ़ता है, और उसने मेरे को कहा मेरे को स्कूल बैग आप दिला के दो, या स्कूल फीस में इतनी लगती है बच्चे की और आप कंट्रीब्यूट करो। तो अगर हम कंट्रीब्यूट करके उसको पूरा करते हैं तो वो मेरा पर्पस हो गया ना उसके लिए भी, तो वो इनडायरेक्टली डायरेक्टली जाएगा।
wow,
तो हर एक को मैंने कहा कि चांस आता है, केवल हमें उसको आइडेंटिफाई करना पड़ता है, इग्नोर नहीं करें उस समय, और वो करें।
मैं यूएसए गया था, तो वहाँ मेरे को एक ऐसा ही अनयूज्ड छोटा सा लैपटॉप का वो मिला, तो मैं लेके आया था। मेरे को मालूम था मेरा यूज़ इसका नहीं है, तो उसके लड़के को दे दिया कि तुम्हें लैपटॉप चाहिए था तो ले जाओ, और उसको अभी इस समय कोविड पीरियड में बहुत काम में आया।
वाह।
तो वो इनडायरेक्ट डायरेक्ट हर एक को चांस मिलता है।
डॉक्टर साहब, अ, ये आपने बहुत ही कमाल की बात कही जो आपने कहा कि पर्पस जो है वो खुशी से डायरेक्टली कनेक्टेड है। अगर आपके अंदर खुशी है तो आप हर दिन एक नई ऊर्जा के साथ जगेंगे और हर दिन जब, अ, एंड करेंगे अपने दिन का तो थैंक यू से एंड करेंगे।
करेक्ट, Correct,
Thank you so much bhai ji, thank you for coming in our show. Om Shanti.
Thank you.
दोस्तों, आज हमने जाना कि अगर हमें खुशी बढ़ानी है और या खुशी को बांटना है तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपने पर्पस को जानें। हम इन सीरीज़ के द्वारा आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं कि किस तरह से ज़िंदगी बहुत ही सिंपल है। हम उसे कॉम्प्लिकेट करते हैं बड़े-बड़े गोल्स के साथ, बड़े-बड़े डेस्टिनेशंस के साथ, लेकिन लाइफ में हर दिन आपके लिए एक नया गिफ्ट आपको मिला है और वो है आपका पर्पस। उसे जानिए और उसे अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाइए, तो आप महसूस करेंगे कि आपकी ज़िंदगी बहुत ही आसान हो जाएगी। इस बात के साथ आज के प्रोग्राम को हम एंड करते हैं। कल आपसे फिर मिलेंगे आपके ही शो में Zindgi Bane Asan. ओम शांति।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Zindgi Bane Asan, brahma kumaris Godlywood studio, Shantivan, Abu road. Call eight zero nine four nine one three four eight seven.